Hello friends, welcome back to my YouTube channel Teachinfo Smart में। इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं अयादि संधि के बारे में। इंपॉर्टेंट वीडियो है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। शुरुआत करते हैं, नियम देखिएगा। नियम है, यदि ए आई ओ औ स्वरों का मेल दूसरे स्वरों से हो तो ए का आई हो जाएगा, आई का आय हो जाएगा, ओ का अव हो जाएगा, अव का आव हो जाता है। ठीक है, अभी आपको समझ में आ जाएगा जब हम लोग और आगे इस कॉन्सेप्ट को पढ़ना शुरू करेंगे तो यहाँ आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। इसके लक्षण देख लेते हैं। ए आई ओ औ, इन चारों के बाद ये स्वर हैं, इन चारों के बाद में अगर हम संधि विच्छेद करते हैं, ठीक है, तो आपको पता होगा एक शब्द का दो भाग करते हैं जब संधि विच्छेद करते हैं तो। तब ऐसा आपको समझना है कि इन चारों के बाद प्लस के बाद यहाँ पर कोई दूसरा स्वर आए इन चारों के अलावा, तो वो परिवर्तन क्या होगा। ठीक है, अगर आई के बाद में कोई दूसरा स्वर आए तो आई बन जाएगा, अगर इसके बाद में कोई दूसरा शब्द आए तो आई बन जाएगा, ओ के बाद कोई दूसरा शब्द आएगा तो आओ बन जाएगा, सॉरी सब का मतलब वर्ण आएगा तो वर्ण समझिए, तो हो सकता है मैंने मिस्टेक कर दिया बोलने में, वर्ण की बात कर रहा हूँ इन चारों के अलावा। फिर से समझिए, ये चारों स्वर हैं, इन चारों स्वर के अलावा यहाँ पर इस जगह पर कोई दूसरा स्वर आएगा तो ध्यान रखिएगा, अगर इसके बाद में यहाँ पर कोई दूसरा स्वर आएगा तो आई बन जाएगा, इसके बाद में आई के बाद में अगर कोई यहाँ पर असमान स्वर आएगा तो आई बन जाएगा, ओ के बाद में कोई यहाँ पर असमान स्वर आएगा तो औ बन जाएगा, और औ के बाद में कोई असमान स्वर आएगा तो आओ बन जाएगा। अभी भी आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है, थोड़ा सा आगे आप बढ़ेंगे, पढ़ना शुरू करेंगे तो कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा और पढ़ने में इंटरेस्ट आपका बनेगा। अब देखिए, अगर हम संधि विच्छेद करते हैं तो देखिए जो दो शब्द होते हैं जो जो है पार्ट में होते हैं, जैसे देखिए पहले इसको यहाँ समझ लीजिए, ए धन आ मतलब ए प्लस आ बराबर आई हो जाएगा। अब इसका कॉन्सेप्ट क्या है ये समझिए। देखिए यहाँ पर से लिखा हुआ है तो से जो है इस पर ए की मात्रा लगी हुई है। ठीक है, जब हम से बोलते हैं तो से ए से ए, देखो ए बोल रहे हैं, ये निकल रहा है उच्चारण में, निकल रहा है ना। और वैसे भी देख सकते हैं कि सा पर ए की मात्रा लगी है, इसकी मात्रा लगी है। ठीक है, तो ये तो कंफर्म हो गया कि पहली जगह पर अगर हम देखें तो यहाँ पर इस वाले के साथ में ए आया हुआ है। ठीक है, उसके बाद में ये प्लस मैंने लिख दिया। अब यहाँ पर देखिए ये छोटा आ भी आ गया है, ये छोटा आ आ गया है, तो यहाँ छोटा आ लिख दिया मैंने। अब ये दोनों मिलके क्या बनेंगे, ये दोनों मिलके बनेंगे आय। क्या बनेंगे, आय बनेंगे। तो देखिए क्या होगा, आप संधि विच्छेद ध्यान से समझिए।
देखिए से धन अन, ये शयन हो जाएगा। अब देखिए सा के बाद में अगर मैं सा बोलता हूँ, इसको अगर मैं सिर्फ इसको बोलूँ, अब यहाँ पर एक क्वेश्चन आपके दिमाग में आ रहा होगा कि हाँ मैं तो बोल रहा हूँ कि आय हो जाएगा, लेकिन यहाँ तो सिर्फ या आया है। नहीं, आपके समझने का फर्क है। आप यही तो, यही मैं आपको समझाना चाह रहा हूँ, एकदम वैज्ञानिक तरीके से आप समझिए, बहुत टेक्निकल है, इसको समझना बहुत ज़रूरी है आपको। कैसे समझना है, देखिए ये जो सा लिखा हुआ है, इस सा को अगर बोलिए आप, उसका उच्चारण करिए तो सा बोलते हैं तो सा जब खत्म होता है तो उसके तुरंत बाद आ की ध्वनि निकलती है। देखिए सा सा सा, आ निकल रहा है ना लास्ट में। तो ये जो सा बना हुआ है, ध्यान से देखिएगा, यहाँ मैं लिख देता हूँ, सा जो लिखा है, ये सा जो बना है ये इन दोनों से मिलके बना है। अगर मैं ये बोलता हूँ तो इसके साथ में इसका उच्चारण अपने आप निकलता है। तो देखिए यहाँ पर मैं सा बोल रहा हूँ तो यहाँ तो आ छिपा हुआ है ना, तो शयन अपने आप हो जाएगा, तो आय बन जाएगा ये। इतना आपको समझना है, ठीक है, इतना आपका जो है डीपली माइंड काम करना चाहिए। ये हो जाएगा आयादि संधि। अब सब में आप ऐसे लगा लीजिएगा, सब में आपको कॉन्सेप्ट समझ में आ जाएगा। चलिए मैं एक और, एक में और बता देता हूँ। देखिए जैसे ने लिखा हुआ है तो ना पर ऐसे भी देख सकते हैं कि ए की मात्रा है, तो ए की मात्रा होगी तो ये ए हो जाएगा। और यहाँ पर देखिए धन लिख दिया मैंने, और यहाँ पर छोटा आ आया है तो छोटा आ लिख दे रहा हूँ। पहला वर्ण लेते हैं, पहला वर्ण, दूसरे का पहला और पहले का अंतिम वर्ण, ठीक है। अब इनको दोनों के देखेंगे तो अय बनना चाहिए, यही बनना चाहिए, क्योंकि मैंने तो यही देखा है अभी तक कॉन्सेप्ट में। तो क्या हो जाएगा, ने धन अन, नयन हो जाएगा। देखिए नयन। अब आपको यहाँ समझ में आ जा, आ गया होगा कि जब ना के साथ में आ, आ लगा हुआ है आ, और यहाँ पर या लिखा हुआ है तो ये ऑलरेडी लिखा हुआ है, ठीक है। नहीं समझ में आया फिर समझिए मैं क्या बता रहा हूँ। जैसे लिखा हुआ नयन, तो ना आ यन ये लिखा हुआ है, ये आ लिखा नहीं गया है, इसी ना के साथ में इसका उच्चारण निकल रहा है, बस ये समझिए आप। जैसे ना, अगर मैं ना बोलूं ना ना न न न न, तो आ देखिए निकल रहा है इसके साथ में आ, जैसे क क आ देखो निकल रहा है, ख अ ख अ ख अ, है ना, न अ न अ, तो ना, ना के साथ में ये सब के साथ में कोई भी व्यंजन का उच्चारण आप करते हैं तो उसके साथ में ये छिपा होता है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। अब वैसे देखिए चे धन अन चे, चयन हो जाएगा, ने धन आ तो ये नए हो जाएगा, ठीक है। तो ये सब आपको समझ में आ गया होगा। आगे देखिएगा, अब अगला कॉन्सेप्ट समझिएगा। लिखा हुआ है अय धन आ बराबर आय हो जाएगा, ठीक है, आय हो जाएगा, ध्यान से समझिएगा। अब देखिए यहाँ पर कैसे आय हो गया।
यहाँ पर आई लिखा हुआ है, वहां पर इसके पहले वाले में ए लिखा था सिर्फ, इसमें आई लिखा हुआ है। तो यहाँ पर क्या हुआ है आपकी ये आ में बदल गया है। पहले क्या था, आई लिखा था, पहले आई हो जा रहा था, अब हो गया ये आय, क्या हो गया, आय हो गया। अब देखिए इसका कॉन्सेप्ट क्या है, नए लिखा हुआ नए, तो ये ना पर आई की मात्रा लगी हुई है, ठीक है, तो आय हो जाएगा ये, और प्लस में क्या है यहाँ पर छोटा आ है, तो छोटा आ, तो क्या बनना चाहिए शब्द जो बनेगा, तो आय लगना चाहिए। तो देखिए लग गया यहाँ पर नायक हो गया। अब आप कहेंगे कि नायक में तो ये आ लिखा ही नहीं है, लिखा है, समझिए आप ध्यान से, डीपली आप जाइए। देखिए ना, जब मैं ना बोलता हूँ तो ना के साथ में ये आ अपने आप इसका ध्वनि निकलती है। और ऐसे भी कह सकते हो कि ना पर बड़ा की मात्रा तो लगी गई है, ऐसा भी आप कह सकते हो, ठीक है। तो जैसा भी आप समझना चाहें वैसे आपको समझ में आना चाहिए। बस कहने का मतलब ये है ना, ना, देखिए ना बोल रहा हूँ तो आ की भी ध्वनि निकल रही, बड़ी आ की ध्वनि, बड़ा आ का ध्वनि निकल रहा है, ना ना, तो ये हो जाएगा नायक, ठीक है। तो नए धन अक हो जाएगा नायक, अयादि संधि है ये, ठीक है। और ये ध्यान रखिएगा अयादि संधि में क्या होता है, कॉन्सेप्ट समझिए, इसमें या बन जाता है, या जरूर आता है बीच में, ध्यान रखिएगा अयादि संधि में या जरूर बीच में आता है, तो ये एक ट्रिक भी आप समझ लीजिए, ठीक है। अब देखिए गय धन अक, तो ये गायक हो जाएगा, गय धन अन तो ये गायन हो जाएगा, दय धन अक तो ये दायक हो जाएगा। अब इसी कॉन्सेप्ट पर पर इन सबको लगा लीजिएगा आप, सब आपके समझ में आ जाएगा। कहीं कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप समझ सकते हो, मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। अब ऐसे लिखा हुआ है विनायक, देखिए विनय धन अक, तो देखिए मैंने बताया ना कि पहले शब्द का अंतिम वर्ण लेते हैं और अंतिम वर्ण, अंतिम शब्द का पहला वर्ण, इन्हीं दोनों का मेल कराते हैं, ठीक है। जो परिवर्तन होता है, जो विकार होता है, वो इन्हीं दोनों के मिलने से होता है, ये ध्यान रखिएगा। अब देखिए क्या करना है, यहाँ पर तो आई की मात्रा लगी हुई है, ये आई की मात्रा है और प्लस आ, तो बराबर क्या बनता है, आय बनता है, यही बनता है ना। तो ये या तो लिखा ही रहेगा, लेकिन ये जो आ है ये ना पर इसकी मात्रा लग जाएगी, ठीक है, इस वाले पर मात्रा लग जाएगी, तो देखिए विनायक हो गया। विनय जो है, विनय धन अक, तो विनायक हो जाएगा, आयादि संधि है। वैसे विधय धन अक तो विधायक हो जाएगा। देखिए ये ये जो आ है जो है यहाँ पर जो जैसे कि मैंने बताया था आय हो जाता है, तो या तो लिख दिया जाता है, लेकिन ये आ जो है मात्रा के रूप में लग जाता है, इस वाले वर्ण पर, अंतिम वर्ण पर लग जाएगा। ये देखिए विधायक पर लग गया, इसमें ना था तो ना पर लग गया यहाँ पर, है ना। तो ये समझिए। आगे देखिए कॉन्सेप्ट, आगे का कॉन्सेप्ट में लिखा हुआ है ओ धन आ बराबर अव हो जाएगा। अब इसको कैसे समझेंगे, समझिए। भो धन अन लिखा हुआ है, तो भो, जब आप भो बोलते हो, भो भो, तो ऐसे भी समझ सकते हो कि भा पर ओ की मात्रा लगी है।
ओ की मात्रा लगी है तो देखिए ओ की मात्रा लगी हुई है पहले से ही आप, आप जो है इस पर है, और ये अन लिखा हुआ है तो यहाँ ये आ है तो ये आ, ध्यान रखिएगा ये पहला वाला वर्ण लेंगे दूसरे शब्द का और पहले शब्द का अंतिम वर्ण लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आ हो जाएगा, ये दोनों मिलके क्या बनेंगे, आओ बन जाएंगे, यही तो बनेंगे। तो देखिए यहाँ पर हो जाएगा भोधन अन बराबर भवन हो जाएगा, भवन। अब आप ये सोच रहे होंगे कि यहाँ पर तो आ आया नहीं, आया है आ, भा के साथ में आ जो है छिप छिपा हुआ है, आ छिपा हुआ है, क्योंकि जब मैं भा भ भ भ भ भ देखो भा बोलता हूँ तो आ निकल रहा है साथ में, ठीक है। तो वाह वाह तो लिखेंगे लिखेंगे, ये वाला इसको तो लिख देंगे, लेकिन ये साथ में पहले वाले के साथ में छिप जाता है, लग जाता है, ठीक है, बस लिखना नहीं होता है उसको। अब देखिए लिखा है पोधन अन, तो ये पवन हो जाएगा। आपको समझ में आ गया होगा, ओ की मात्रा है, यहाँ पर छोटा आ भी आया है, इन दोनों को मिला के आओ बन जाता है। तो पा के साथ में तो छोटा आ छिप गया है, वा को लिख दिया है तो पवन हो जाएगा। वैसे स्रोधन अन तो श्रवण हो जाएगा, अयादि संधि है। वैसे हो धन अन तो हवन हो जाएगा, अयादि संधि है। आगे देख लीजिएगा आप, लिखा हुआ है अव धन छोटा आ, इन दोनों को मिला के आव हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए इस पर एक मात्रा बढ़ी तो यहाँ पर भी एक मात्रा बढ़ गई। अभी तक अव हो रहा था पहले वाले में, अब जबकि इसमें ओ था, ओ था, ठीक है, तो ओ था तो ये अव हो रहा था, अब यहाँ अव हो गया तो इन दोनों को मिला के आव हो गया। भाई ओ पर मात्रा बढ़ी तो यहाँ पर भी एक मात्रा बढ़ गई। अब देखिए यहाँ पर क्या होगा, पव धन अक, ये पावक हो जाएगा। कैसे हो गया, देखिए जो पव है इस पर औ की मात्रा लगी है, लगी है ना। आगे देखिए ये इसका पहला वर्ण छोटा आ है, छोटा आ है, यहाँ पर छोटा आ है, ये दोनों देखिए जो सेम यहाँ पर लिखा हुआ है वैसे यहाँ पर भी हो गया। अब ये दोनों मिलके आओ बन जाएंगे, सॉरी आओ बन जाएंगे, ठीक है, आओ। तो ये देखिए आओ बन गया इसमें पावक में, देखिए कैसे बना, समझिए। पा लिखा हुआ है तो पा पर तो बड़े बड़ा आ की मात्रा लग गई, ये वाला इतना पा के साथ में लग गया, वा लिख दिया गया, बस हो गया पावक। तो पव धन अक बराबर पावक होगा, अयादि संधि हो जाएगा। वैसे इसमें भी लगा लीजिएगा, पव धन अन बराबर पावन होगा, अयादि संधि हो जाएगा। आगे समझ लीजिए, आगे देखेंगे लिखा हुआ अव धन ई, तो ये आवी हो जाएगा। अब देखिए अभी तक क्या था, अव के साथ में जब छोटा आ आया तो यहाँ पर बड़ा आ लग रहा था। अब क्या है, अव के साथ में छोटी ई आई तो वहां पर छोटी की मात्रा लग गई है। बस ये कॉन्सेप्ट समझिए आप। अब देखिए लिखा हुआ नव धन इक, तो नव तो यहाँ पर तो अव की मात्रा लग जाएगी, ठीक है, और ये इक लिखा हुआ है तो यहाँ पर तो ई हो जाएगा। तो ये अव धन ई बराबर क्या होगा, आबी होगा। क्या होगा, आबी। तो यहाँ पर देखिए नाभिक हो गया। तो ये जो आ है ये बड़ा आ है, इसमें ये ना पर इसकी मात्रा लग गई और वाह लिख दिया गया, वहां पर छोटी की मात्रा लगा दी गई, हो गया नाभिक, अयादि संधि है। कहीं कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में आप जो है मैसेज कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं, आपको सभी क्वेश्चन का जवाब जरूर दिया जाएगा।
हमारी कोशिश आप जो है हमारी तरफ से यही रहती है कि आपको जो है जो भी हमारे स्टूडेंट हैं हमारे इस चैनल पर पढ़ रहे हैं उनको किसी प्रकार से कोई भी डाउट है तो वो क्लियर होना चाहिए। हमारा यही प्रयास रहता है, कोई डाउट नहीं होना चाहिए आपको। लिखा हुआ सव धन एक, ठीक है, सव धन एक, तो यहाँ पर भी समझ सकते हैं सा पर औ की मात्रा है, ठीक है, औ की मात्रा है, और यहाँ पर तो छोटे ई है, छोटे ई, तो ये क्या हो जाएगा, ये दोनों मिलके हो जाएगा आवी, यही तो हो जाएगा, अभी तक आप देखते आए हो, आवी हो गया। देखिए साबिक हो गया, यहाँ पर देखिए साबिक, ठीक है, तो ये अयादि संधि है। कहीं पर डाउट है तो आप दोबारा से रिवीजन करिए, इसको दोबारा से वीडियो को देख लीजिए। अवधन उ लिखा हुआ है। अब देखिए अभी तक आपने देखा कि अव धन और उसके बाद में जब हमने आ देखा तो ये बन गया था आव, यही बना था ना। जब यहाँ पर जैसे जैसे यहाँ पर जो है स्वर चेंज हो रहा है वैसे वैसे मात्राएं वहां पर चेंज होती जा रही हैं। अब क्या हुआ, अव के बाद में छोटा उ आ गया, तो अब यहाँ पर मात्रा लग जाएगी। बस बहुत आसान है, बस समझना है आपको। अव धन उ, तो अब की क्या हुआ, आव ना होकर के वहां पर छोटा उ की मात्रा लग गई। क्यों छोटा उ की मात्रा लगी, क्योंकि यहाँ पर उ आ गया। बस देखिए भव धन उक, तो ये हो जाएगा भावुक। भावुक क्यों हो जाएगा, देखिए भावुक कैसे हो गया, क्योंकि अव जो है भव, भा पर अव की मात्रा लगी है और यहाँ पर पहला वर्ण छोटा उ आ रहा है, तो ये दोनों मिलके क्या बनेंगे, ये दोनों मिलके आवु बन जाएंगे, ठीक है। तो कैसे बनेंगे, देखिए जो ये बड़ा आ है, ये बड़ा आ तो ये भा पर लग गया इसकी मात्रा, भा पर बड़ी की मात्रा, सॉरी बड़ा आ की मात्रा लग गई। अगर मैं भा बोलता हूँ तो भा ये ऐसे हो गया, देखिए लग गया नहीं लग गया इसमें, इसमें भा प्लस बड़ा की मात्रा हो गई तो भा, और ये देखिए वाह लिखा हुआ है वाह, तो ये बन गया नहीं बन गया, ये चीज यही बन गया। देखिए इन दोनों को मिला के तो क्या हो जाएगा, ये भावुक हो जाएगा, अयादि संधि है ये। तो बस दोस्तों बहुत छोटी सी वीडियो थी, उम्मीद करता हूँ वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगी, वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। दीजिए मुझे इस वीडियो में इजाज़त, मिलता हूँ मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट कंटेंट के साथ। तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।